तो चलिए आप लोगों के लिए फिर एक नया वीडियो लेकर के आ गया हूँ। तो देखिए क्या है, मलेरिया बीमारी के रोगजनक लक्षण, संक्रमण तथा उपचार को लिखे। दोस्तों, इससे पहले वाले वीडियो में हमने देखा था हैजा के बारे में और इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं मलेरिया बीमारी के रोगजनक लक्षण, संक्रमण और उपचार को। तो चलिए दोस्तों देखते हैं मलेरिया क्या है। तो मलेरिया जो है दोस्तों, यह प्रोटोजोआन पारासाइट प्लाज्मोडियम वाइवेक्स के द्वारा होता है। दोस्तों ये जो है malaria protozoan parasite Plasmodium vivax के द्वारा होता है। यह प्लाज्मोडियम वाइवेक्स से इन्फेक्टेड फीमेल यानी कि दोस्तों जो संक्रमित फीमेल एनोफिलीज मस्क्यूटो के द्वारा क्या होता है, हेल्दी पर्सन में फैलता है। दोस्तों ये प्लाज्मोडियम वाइवेक्स जो है इन्फेक्टेड फीमेल एनोफिलीज मस्क्यूटो यानी कि मादा एनोफिलीज मच्छर जो होते हैं उनके द्वारा हेल्दी यानी कि स्वस्थ व्यक्ति के शरीर में फैलता है। प्लाज्मोडियम वाइवेक्स अपना जीवन चक्र दो होस्ट पर होस्ट पर व्यतीत करता है। दोस्तों प्लाज्मोडियम वाइवेक्स जो होता है इसका जीवन चक्र यानी कि लाइफ साइकिल जो है दोस्तों दो होस्ट पर व्यतीत होता है यानी कि निर्भर करता है। तो पहला होस्ट देखिए दोस्तों क्या प्राइमरी और दूसरा है सेकेंडरी, ये दोनों पे अपना जीवन यापन करता है। चलिए दोस्तों अब मलेरिया का उद्भव कैसे होता है, मतलब कैसे प्रकट होता है। उद्भव का मतलब होता है प्रकट होना, कैसे प्रकट होता है मलेरिया उसको देखने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं मलेरिया कैसे प्रकट होता है दोस्त, कितने दिनों में। तो दोस्तों ये चौदह दिन में प्रकट होने लगा यानी कि दिखाई देने लगता है। तो इसका लक्षण चलिए दोस्तों देखते हैं, लक्षण क्या है, सिम्टम्स। तो जिस व्यक्ति को मलेरिया हुआ है उसको अधिक ठंडा लगता है, तेज बुखार लगना, रक्तहीनता यानी कि दोस्तों रक्तहीनता का मतलब होता है चेहरा जो होता है पीला पड़ जाता है, और पीलिया का बढ़ना, स्प्लीन को इसको बोलते हैं, पीलिया बढ़ने लगता है, ये उसका लक्षण है, सामान्य लक्षण है। और दोस्तों इसका ट्रीटमेंट यानी कि इलाज क्या है, तो कुनेन, कुनेन लेने के बाद इसका इलाज होता है और बहुत सारे इलाज है। उसके बाद इसका बचाव, इससे कैसे बचेंगे, तो प्रिवेंशन यानी कि बचाव। तो चलिए दोस्तों इससे बचाव है कि दूषित जल में डीडीटी का छिड़काव करना चाहिए। दोस्तों मलेरिया से बचने के लिए हमें क्या करना चाहिए, दूषित जल में डीडीटी का छिड़काव करना चाहिए और मस्क्यूटो नेट लगाकर सोना चाहिए कि दोस्तों मच्छरदानी का प्रयोग करना चाहिए सोने के लिए, जिससे आपको ये बीमारी से बचा सकता है। दोस्तों ये जो है मलेरिया, ये भी बार-बार एग्जाम में पूछा जाता है, बोर्ड एग्जाम में। तो दोस्तों इसे जरूर ही आप याद कर लीजिए। चलिए दोस्तों इसी वीडियो में एक और बीमारी को देखते हैं। तो चलिए दोस्तों दूसरा क्वेश्चन क्या था, टीबी यानी कि क्षय रोग। टीबी को इंग्लिश में बोलते हैं ट्यूबरक्लोसिस और हिंदी में बोलते हैं क्षय रोग के रोगजनक लक्षण, संक्रमण, उपचार तथा बच्चों के लिखे। दोस्तों क्षय रोग के रोगजनक लक्षण, संक्रमण, उपचार तथा बच्चों को लिखना है। तो चलिए दोस्तों क्षय रोग क्या है, यह एक संक्रामक रोग है। क्षय रोग यानी कि दोस्तों टीबी की जो बीमारी होती है जिसको हिंदी में हम क्षय रोग बोलते हैं, यह एक संक्रामक रोग है जो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में के कंटेक्ट में आने से फैलता है।
यह जो दोस्तों, यह जो क्षय क्षय रोग जो है माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस के द्वारा होता है। क्षय रोग किसके द्वारा होता है? माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस के द्वारा होता है। यह सामान्यतः लंग्स को संक्रमित करता है। दोस्तों, क्षय रोग जो है किस किस अंग को संक्रमित करता है, इन्फेक्टेड करता है? तो लंग्स को, यानी कि फेफड़ा को, जिसे पल्मोनरी पल्मोनरी टीबी कहा जाता है। दोस्तों, जो लंग्स को संक्रमित करना क्या कहलाता है? पल्मोनरी टीबी कहलाता है। उसके बाद देखिए दोस्तों, इसके अतिरिक्त यह brain, bone marrow, eyes, spinal cord में भी होता है। दोस्तों, फेफड़ा के अलावा यह क्षय रोग जो है ब्रेन में यानी कि मस्तिष्क में होता है, ब्रेन मेरो में होता है, आंख में भी होती है, स्पाइनल कॉर्ड में भी होता है। चलिए दोस्तों, इसका उद्भव अवधि कैसे है, मतलब ये कैसे प्रकट होता है और कब जाकर के दिखाई देता है, तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं उद्भव अवधि। ये जो है दो से दस सप्ताह के बाद पता चलने लगता है कि इसके टीबी हुआ है। चलिए दोस्तों, इसका लक्षण क्या है, सिम्टम्स। तो लक्षण है दोस्तों इसका, रोगी को भूख कम लगना। जिस व्यक्ति को टीबी यानी कि क्षय रोग की बीमारी है उस व्यक्ति को भूख कम लगता है, बार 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 क्या होता है यानी कि बराबर बुखार लगता है तथा कभी कभी खांसी के साथ मुंह से ब्लड निकलता है। ये दोस्तों ये समान लक्षण है। रात में शरीर से पसीना निकलना, शरीर का वजन कम होना, छाती में दर्द होना, ये सब जो है दोस्तों ये समान लक्षण है मलेरिया सॉरी टीबी का। तो दोस्तों इसका इलाज देखने वाले हैं यानी कि ट्रीटमेंट। ट्रीटमेंट क्या है, तो ट्रीटमेंट है anti malarial drugs. Anti malarial drugs में क्लोरोक्वाइनिन फॉस्फेट, क्विनेन फॉस्फेट, ये दोस्तों इसका इलाज है, मेडिसिन है। अब इसे कैसे बचाव करेंगे, प्रिवेंट कैसे करेंगे, तो रोगी को अत्र तत्र नहीं थूकना चाहिए। जो जिस व्यक्ति को, जो व्यक्ति टीबी से ग्रसित है, क्षय रोग से ग्रसित है, उस व्यक्ति को यहाँ वहाँ थूकना नहीं चाहिए और बीसीजी वैक्सीन लगाना चाहिए और उस रोगी से हमें दूर रहना चाहिए या तो उस रोगी को एक अलग कमरे में रखना चाहिए। दोस्तों ये भी जो है टीबी क्षय रोग, ये भी एग्जाम बार बार पूछा जाता है। दोस्तों आप इसे अपने कॉपी में अवश्य नोट कर लीजिए और इसे याद कर लीजिए, जिससे आपको पांच मार्क आसानी से आ सके। दोस्तों अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो दोस्तों अगर अच्छा लगा तो एक बार लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए और अपने दोस्तों के बीच शेयर कर दीजिए।